इसे बीच एक बड़ी खबर मिल रखी है उत्ते प्रदेश की सियासत से दिया है कन्नौस से सांसत बने है अखलेश यादा विधान सबा अध्यक्ष को उन्होंने स्टीफा बेजा है नेता प्रतिपक्षी थी है अलाओ दिन हमारे सेयोगे फॉन लाइट पर जोड़ गया अलाओ दिन ये खबर मिल रहा है कि करहल सीट से अकलेश ने स्टीफा दे दिया है क्या जान करी? विधान सबा अध्यक्ष का इंजार कर रहे थे लेकिर वो अभी तक आये नहीं वो शाहिद दिल्ली परवास पर हैं तो ऐसे में सबादेश एक लिए श्यादों ने अपना इस्टीफा जो है उनके कारियाले को रिसीब करा दिया है चीक है लाउदीन आप बड़े रहे गा हमारे साथ और इसी बीच एक और बड़ी ख़बर अपने दर्शुकों को बता दे अवधेश प्रसाद का MLA पत से इस्तीफा विधान सबा स्पीकर को इस्तीफा भीज़ा गया है सांसद बरने के बाद विधायक पत छोड़ दिया फैजाबाद से स्पी के सांसद चुने गए है मिलकीपूर विधान सबा से चुने गए थे विधायक मिलकीपूर सीट पर उपचुनाव होगा अलाओदीन हमारे साथ जुड़े हुए लगातार अलाओदीन अवधेश प्रसाद ने भी MLA पत से इस्तीफा दे दिया है मिलकीपूर में यानि कि फिर से चुनाव होगा उपचुनाव होगा अधिया बिलकूल अउधेश परसाद जो इलेक्शन अभी जीते थे फैदाबाद लोग सबाथे से उन्होंने भी अपना इस्तीफा अखलेश यादो जी के साथ ही वहाँ रिसीब कराया है तो इकली मिला करके चार जो विधायक से समयवारी पार्टी के वो सांसित बने हैं एक उकलेश यादो खुद करहल मैंन पूरी से उधेश परसाद फैदाबासी मिल्ठी पूर से लाल्जी वर्मा मेजकर नगर के तहरी से थे और जियाओ पहमान जो कुरादाबावी कुल जर्फी से विधान सबाथे से तो ऐसी में दो इस्तीफे अब तक विधान सबाथे से बिल्कुल अलाउदिन औरम ने देखा है कि कैसे उत्तर प्रदेश में समाजवादी पार्टी मजबूत हुई है ऐसे में एक्टिव मोड में समाजवादी पार्टी भी नजर आ रहा कि आने वाले लिहासे भी अब उप्चुनाव भी होने हैं और आने वाले विधान सबाथ चुनावो के लिहासे भी गुडा गड़ित बिठाने के कोशिश अखले शादब कर रहे हैं के लिए कहेंगे और इस बादी तरफ भी इशारा करेंगे कि सयारी अभी से मुकमल रखें क्योंकि करीब दस नौ तो विधान सबाएक विधान परिशद है जिसमें चुनावोना है इसके बाद बीजेपी के अनूप बालमिकी हैं अतुल गर्जवी गाजियावाद से हैं प मकरूल जी स्वागत है न्यूजेटीन पर आपका उत्तर प्रदेश में अब समाजवादी पार्टी की स्थिती पहले से बेतर हो गई है ऐसे में अब दो और सीटे हो गई है जहां पर उपचुनाव होगा करहल में भी दोबारा से चुनाव होगा मिलकी पूर सीट भी खाली है उसको बुलंद करने का काम करेंगे उनके हक के लिए लड़ने का काम करेंगे तो जहां तक बाई-एलेक्शन की बात है कि उत्तर प्रदेश की बहुत सी सीटों पर बाई-एलेक्शन होने है और उन पर जब चुनाव की घोशना होगी तो समाजवादी पार्टी अपने प सिपा दिया है आदर्णी अकले शादो जी देश की संसद में जो उत्तर प्रदेश का प्रदिश करेंगे देश के उन गरीब किसान मज़ूर की बात करेंगे जिनकी हक की आवाज पिछले काफी समय से दबाई जा रही भारती जंता पर्टी के शाचन में किसानों के खिलाफ और मज़ूर की आवाज वो संसद में बुलंद होगी उनके हक के लिए लगने की आवाज वो संसद में मजबूत होगी पर पहले से इस बात को कह रही थी कि इस बार समाजवदी पार्टी 2004 का जो अपना पदर्शन था उससे आगे निकल जाएगी और उनके लिए अधर्णी अखले शादू जी ने जब गए वो फैदाबाद परचार करने तो वहाँ पर जन समर्थन देखा तो उस जन समर्थन को देख कि अधर्णी अखले शादू जी मजदूर है वो समाजवादी पार्टी के साथ खड़ा है यारिन यह पहले ही ताय हो गया था और पहले ही अपनी जीत को लेकर समाजवादी पार्टी आश्वास्त थी फकृरूल जी अमरे साँ जुड़े हुए है आरके मिश्रा भी आमरे साँ जुड़ गए हैं बी-जवी-पी से प्रवक्ता आरके मिश्राजी स्वागते निउजिटीन पर आपका फक्रोल असन जी पूरी तरह से आश्वस्त है कि अब दो सीटें जो और खाली हो जाएंगी जहाँ पर फिर से उपचुनाव होगा वहाँ पर भी समझवादी पार्टी ही जीत हासिल करेगी क्योंकि लोकसभाद चुनाव में जिस तरह से उनकी स्थिती मजबूत हुई है उसके बाद वो जीत को लेकर और ज़्यादा आश्वस्त हो गए है लोकसभागा उसमें भी कहीं न कहीं यह अफ्सोस जाहिर कर रही है और यह देख रहा हूं जो जाहे सोशल मीडिया के मादयम से हो चाहे ऐसे मेडिया के मद्यम से भी ऐसे रीक्षन आ रहे है तो निश्की तरप मुझे लग रहा है जो उस क्राव में जहां तक यह आश्वस हैं किस आश्वस जो किस आधार पर कह रहे हैं मुझे नहीं समझने लेकिन मुझे लगता है चाहे फक्रूल जी से जवाब ले लेते हैं फक्रूल जी क्या फैजाबाद की जनता इस वक्त निराश है जो नतीजे आए हैं उससे देखे सवाल यह है कि वो दोनों ही सीते समाज पार्टी के पास पहले बितनी विदान सबार और हम लोग सबाब जीद गए तो भारती जनता पार्टी के मित्र जिस बात को कह रहे हैं अरे साहब आप अयोध्या वासियों को आपके लोग भारती जनता पार्टी से जुड़े हुए लोग उनकी भाषा क्या है सोशल मीडिय तो पूरा देश देख रहा है दुनिया देख रही है और आपको सबक सिकाएगी अभी जबार की ऐसा बार की जनता जिन शब्दों का इस्तिमाल भारती जनता पार्टी के कार करता उन्हें आयोध्या वासियों के लिए फैदाबाद वासियों के लिए किया है वो पूरी शुक्रिया